हेलो my dear friends, हमारे YouTube channel S B S V academy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हमारा लेसन फाइव है connectors, splicers, splitters, couplers, cables. तो दोस्तों इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। दोस्तों इसमें कहा गया है किसी भी कम्युनिकेशन सिस्टम में ट्रांसमिशन मीडियम के ज्वाइंटिंग तथा टर्मिनेशन की आवश्यकता होती है। दोस्तों इसमें कहा गया कम्युनिकेशन सिस्टम में ट्रांसमिशन मीडियम के ज्वाइंटिंग तथा टर्मिनेशन की आवश्यकता होती है। Optical fibre communication में भी फाइबर्स को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए बीच-बीच में ज्वाइंट्स या कनेक्शन बनाने पड़ते हैं। जो optical fibre होता है, optical fibre communication में जो optical fibre communication होता है उसमें फाइबर्स को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए बीच-बीच में ज्वाइंट या कनेक्शन बनाने पड़ते हैं। हालांकि आधुनिक तकनीकों से 200 किलोमीटर तक के लंबे फाइबर्स बनाना संभव हो गया है। दोस्तों जो मॉडर्न टेक्निक है उससे 200 किलोमीटर तक के लंबे फाइबर्स बनाना संभव हो गया है, किंतु इतने लंबे फाइबर्स इंस्टॉल करने में मुश्किल आती है। दोस्तों जो 200 किलोमीटर लंबे फाइबर्स होंगे इनको इंस्टॉल करने में थोड़ी मुश्किल आती है। अतः इस बात की आवश्यकता होती है कि फाइबर को कम से कम लॉस तथा डिस्टॉर्शन के साथ बीच-बीच में कनेक्ट कर लिया जाए। फाइबर्स के जॉइंट्स दो प्रकार के होते हैं। जो फाइबर जॉइंट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक पर बात करते हैं फाइबर स्पाइल्स, जो कि परमानेंट जॉइंट होते हैं तथा optical fibre communication में काफ़ी यूज किए जाते हैं। जो फाइबर स्पाइल्स होते हैं वो परमानेंट जॉइंट होते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं नंबर दो पर connectors, जो कि टेम्परेरी या रिमूवेबल जॉइंट होते हैं तथा जिनके द्वारा फाइबर की कपलिंग या डिकपलिंग तेज़ी से व आसानी से की जाती है। जो connectors जॉइंट होते हैं वो टेम्परेरी या रिमूवेबल जॉइंट होते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं connectors के बारे में। दोस्तों जो connectors होते हैं उनमें कौन-कौन से गुण होने चाहिए वो बताएंगे आपको। एक अच्छे कनेक्टर में निम्न गुण होने चाहिए। नंबर एक, low coupling losses, compatibility, simple design, low environment sensitivity, low cost. अब दोस्तों हम बात करते हैं बट जॉइंट अलाइनमेंट विधि के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है एक फाइबर से दूसरे फाइबर लाइट एनर्जी की coupling butt joint alignment mechanism expanded beam mechanism पर आधारित होती है। दोस्तों इसमें कहा गया है एक फाइबर से दूसरे फाइबर लाइट एनर्जी की coupling butt joint alignment mechanism expanded beam mechanism पर आधारित होती है।
Butt joint alignment connectors, multimode, single mode fibre दोनों में यूज होते हैं। जो बट जॉइंट अलाइनमेंट होते हैं वो connectors, multimode, single mode fibre दोनों में यूज होते हैं। यह स्ट्रेट स्लीव या टेपर्ड स्लीव हो सकते हैं। जो बट जॉइंट अलाइनमेंट होते हैं वो स्ट्रेट स्लीव या टेपर्ड स्लीव हो सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इसके डायग्राम के बारे में। दोस्तों ये जो है बट जॉइंट अलाइनमेंट का डिजाइन दिया गया है। इसमें दोस्तों ये है स्ट्रेट स्लीव का और ये है टेपर्ड स्लीव का। इसमें दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं इस डायग्राम के बारे में। देखिए दोस्तों ये है अलाइनमेंट स्लीव, ये है फेर्यूल, ये है optical fiber और दोस्तों ये जो है गाइड रिंग। इसी प्रकार टेपर्ड स्लीव में ये optical fiber, ये टेपर्ड स्लीव। तो दोस्तों ये हो गया हमारा बट जॉइंट अलाइनमेंट का डायग्राम। अब दोस्तों हम बात करते हैं फाइबर टू फाइबर जॉइंट के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है यदि जॉइंट के समय दोनों फाइबर्स के बीच में अलाइनमेंट नहीं होगा तो जॉइंट्स पर एक्सट्रिंसिक कपलिंग लॉसेज होने लगते हैं। दोस्तों इसमें कहा गया है यदि जॉइंट के समय दोनों फाइबर्स के बीच में अलाइनमेंट नहीं होगा अगर, तो जॉइंट पर एक्सट्रिंसिक मतलब बाहरी कपलिंग, एक्सट्रिंसिक कपलिंग लॉसेज होने लगते हैं। और दोस्तों इसमें कहा गया है फाइबर्स के अलाइनमेंट के समय तीन प्रकार की कपलिंग एरर होते हैं, जिनको कि नंबर एक फाइबर सेपरेशन, नंबर दो लेटरल मिसअलाइनमेंट तथा एंगुलर मिसअलाइनमेंट कहा जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं फाइबर couplers के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है कपलर एक ऐसी युक्ति होती है जो कि लाइट को मेन फाइबर से ब्रांच फाइबर्स में डिस्ट्रीब्यूट करती है। दोस्तों जो कपलर है वो एक ऐसी युक्ति है जो कि लाइट को मेन फाइबर से ब्रांच फाइबर्स में डिस्ट्रीब्यूट करती है। फाइबर couplers कई प्रकार के होते हैं। नंबर एक बात करते हैं तीन या चार पोर्ट वाले couplers सिग्नल के splitters या विभाजक या कंबाइनर मतलब संयुक्त करना का कार्य करते हैं। जो तीन या चार पोर्ट वाले couplers होते हैं वो सिग्नल को splitters या कंबाइनर का कार्य करते हैं। स्प्लिटिंग के लिए एक सिंगल इनपुट दो आउटपुट फाइबर के बीच होता है। जो स्प्लिटिंग होती है उसके लिए एक सिंगल इनपुट मतलब एक इनपुट और दो आउटपुट फाइबर्स के बीच होता है।
जिसको कि लेटरल ऑफसेट मेथड कहा जाता है। इस विधि में इनपुट पावर आवश्यक अनुपातों में आउटपुट फाइबर के बीच वितरित की जा सकती है। अब दोस्तों हम इसके डायग्राम के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये जो है थ्री पोर्ट couplers splitters का डायग्राम है और ये जो three port coupler distributor combiner का डायग्राम है। ठीक है दोस्तों, ये देखो डिस्ट्रीब्यूटर है यहाँ पर, ये पोर्ट वन, ये पोर्ट टू, ये पोर्ट थ्री और कंबाइनर में ये पोर्ट टू, ये पोर्ट वन और ये पोर्ट वन, ये पोर्ट थ्री, ये कंबाइनर है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब हम बात करते हैं स्टार कपलर या मल्टीपोर्ट कपलर के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है एक स्टार कपलर की सहायता से ऑप्टिकल सिग्नल को सिंगल इनपुट फाइबर से कई आउटपुट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है। इसमें कहा गया एक स्टार कपलर की सहायता से, जो स्टार कपलर होता है उसकी सहायता से ऑप्टिकल सिग्नल को सिंगल इनपुट फाइबर से कई आउटपुट को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है। इसमें कई फाइबर्स को बंडल, ट्विस्ट तथा हीट करके fused biconical taper star coupler का आकार दिया जा सकता है। अतः स्टार कपलर एक मल्टीवे कपलर होता है। जो स्टार कपलर होता है वो मल्टीवे कपलर होता है, जिसमें प्रत्येक इनपुट प्रत्येक आउटपुट को उपलब्ध होता है। यह दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक, स्टार कपलर के द्वारा एल ए एन मतलब लान तथा M A N MAN network स्थापित किए जाते हैं। नंबर दो, एक एट वे डिवाइस है जिसमें एट इनपुट मिक्स की जा रही हैं और एट आउटपुट्स को उपलब्ध कराई जाती हैं। अब दोस्तों हम इसके डायग्राम के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों ये जो है स्टार कपलर का डायग्राम दिया गया है। ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ इनपुट फाइबर हैं और आठ ही आउटपुट फाइबर दी गई हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं आइसोलेटर्स के बारे में। आइसोलेटर्स क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। आइसोलेटर एक ऐसी युक्ति होती है जो लाइट को एक दिशा में पास होने देती है।
जबकि दूसरी दिशा में रोक देती है। आइसोलेटर्स एक ऐसी युक्ति होती है जो लाइट को एक दिशा में तो पास होने देती है जबकि दूसरी दिशा में रोक देती है। आइसोलेटर्स फाइबर्स के बैक रिफ्लेक्शन को बचाने के लिए यूज किए जाते हैं। जो आइसोलेटर्स होते हैं वो फाइबर्स के बैक रिफ्लेक्शन को बचाने के लिए यूज करते हैं, ताकि रिफ्लेक्शन फिर से फाइबर्स में इंटर करके लेजर ऑपरेशन में बाधा उत्पन्न ना करे, जिससे कि रिफ्लेक्शन फिर से फाइबर में इंटर मतलब प्रवेश करके लेजर ऑपरेशन में बाधा उत्पन्न ना करे। इसके लिए lithium niobate L I N B O three का यूज किया जा सकता है, जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेरिएबल होती है तथा वैद्युत क्षेत्र पर निर्भर करती है। फायराइट पदार्थ जैसे वाई आई जी मतलब यट्रियम आयरन गार्नेट का भी यूज किया जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं फाइबर स्पाइसिंग के बारे में। फाइबर स्पाइसिंग क्या होता है या किसे कहते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों इसमें कहा गया है फाइबर स्पाइल्स एक परमानेंट ज्वाइंट होता है। जो फाइबर स्प्लाइस होता है वो एक परमानेंट ज्वाइंट होता है जो दो ऑप्टिकल फाइबर्स के बीच में ऑप्टिकल कनेक्शन स्थापित करता है। जो फाइबर स्प्लाइस होता है वो दो ऑप्टिकल फाइबर्स के बीच में ऑप्टिकल कनेक्शन स्थापित करता है। इंस्टॉलेशन, एक्सीडेंट, एक्सीडेंट तथा स्ट्रेस के कारण डैमेज फाइबर को भी स्प्लाइसिंग द्वारा रिपेयर किया जा सकता है। स्प्लाइस मैकेनिकल या फ्यूजन टाइप हो सकता है। जो स्प्लाइस है वो मैकेनिकल या फ्यूजन टाइप हो सकता है। मैकेनिकल स्प्लाइस में मैकेनिकल फिक्चर या पदार्थों की सहायता से फाइबर का अलाइनमेंट तथा कनेक्शन किया जाता है। फ्यूजन स्प्लाइस में फाइबर के सिरों को हीट द्वारा मेल्ट करके फ्यूज करके जोड़ा जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं नंबर एक पर मैकेनिकल स्प्लाइस के बारे में। इसमें क्या होता है बताएंगे आपको। मैकेनिकल स्प्लाइसेज में फाइबर्स को कनेक्ट करने के लिए मैकेनिकल फिक्चर्स का यूज किया जाता है। मैकेनिकल स्प्लाइस में फाइबर को कनेक्ट करने के लिए मैकेनिकल फिक्चर्स का यूज किया जाता है, जैसे कि फाइबर के सिरों पर ट्यूब का यूज करना, ट्यूब स्प्लाइसेज या वी ग्रोव्स में बटेड फाइबर्स को प्लेस करके स्प्लाइसिंग करना। मैकेनिकल फाइबर्स द्वारा मल्टीमोड फाइबर्स में लगभग 0.1 से 0.2 डेसिबल इनर्शन लॉस होता है। अब दोस्तों इसके नीचे लिखा गया है ट्यूब स्प्लाइसिंग चित्र में प्रदर्शित है। जो नीचे चित्र दिया गया है उसमें ट्यूब स्प्लाइसेज प्रदर्शित है। इस ट्यूब का इनर डायमीटर फाइबर्स के आउटर डायमीटर से थोड़ा ज़्यादा होता है। दोस्तों जो ट्यूब स्प्लाइसेज है उसमें जो इनर डायमीटर होता है वो फाइबर के आउटर डायमीटर से थोड़ा ज़्यादा होता है।
एक ट्रांसपेरेंट एडहेसिव की सहायता से दोनों फाइबर्स के को बॉन्ड कर दिया जाता है। दोस्तों ये जो डायग्राम है वो है ट्यूब स्प्लाइसिंग का। इस डायग्राम में यहाँ पर देखो ये है ट्रांसपेरेंट एडहेसिव होल, ये जो बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये जो है वो है optical fibre वन, ये है optical fibres टू, मतलब ये optical fibres का पहला सिरा, ये है दूसरा सिरा। दोस्तों ये जो है वो ज्वाइंट बना हुआ है और ये जो है वो है ग्लास या सेरेमिक अलाइनमेंट ट्यूब। तो दोस्तों ये हमारा डायग्राम हो गया। अब दोस्तों नीचे लिखा गया है we groups स्पाइस चित्र में प्रदर्शित है, जो कि नीचे चित्र बना हुआ है we groups का। एक we grouped substrate में फाइबर्स को इंसर्ट करके तथा ट्रांसपेरेंट एडेसिव मतलब चिपकाने वाली वस्तु का यूज करके फाइबर्स को स्पाइसिंग कर दी जाती है। दोस्तों ये जो डायग्राम है वो है we groups का। ये optical fibres का पहला सिरा, ये है optical fibre का दूसरा सिरा, ये जो है वो है जॉइंट। ठीक है दोस्तों, ये है ट्रांसपेरेंट एडहेसिव, ये है ओपन we groove substrate, ये जो है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों हम बात करते हैं रोटरी मैकेनिकल स्पाइसिंग। इसमें दोस्तों कहा गया है रोटरी स्पाइसिंग में फाइबर्स को ग्लास फेरुल्स मतलब कांच सामी में रखा जाता है और एडहेसिव ससंजक की सहायता से चिपकाया जाता है। ग्लास के फेर्यूल को दो हिस्सों में बांटकर दोनों हिस्सों में फाइबर का एक एक सिरा इंसर्ट किया जाता है और फिर एक अल्ट्रावायलेट एपॉक्सी की सहायता से इनको जोड़ दिया जाता है। फिर इनको पॉलिश तथा एलाइन किया जाता है। इस प्रकार की स्पाइसिंग नेवी में शिप बोर्ड एप्लीकेशन में यूज होती है। दोस्तों ये जो डायग्राम है वो है रोटरी मैकेनिकल स्पाइसिंग का। इसमें ये जो है मूवेबल अलाइनमेंट फील्ड फिक्चर है ये दोनों। ठीक है दोस्तों, ये optical fibre का पहला सिरा है और ये optical fibre का दूसरा सिरा है। दोस्तों ये जो है टंगस्टन इलेक्ट्रोड्स हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं optical fiber cables के बारे में।
उनके लाभ क्या होते हैं हम वो बताएंगे आपको। optical fibre की बेहतर हैंडलिंग के एक जगह से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए, हैंडलिंग का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना के लिए तथा उनको सुरक्षा प्रदान करने के लिए उनकी पैकेजिंग करना कब केबलिंग कहलाता है। और दोस्तों आगे कहा गया है फाइबर ऑप्टिकल की केबलिंग करने के मुख्य लाभ निम्नवत हैं। नंबर एक पर बात करते हैं, इससे फाइबर की हैंडलिंग आसान हो जाती है तथा उनको इंस्टॉल करने में मेंटेन करना भी आसान हो जाता है। नंबर दो पर, इससे फाइबर को डैमेजिंग फोर्स से बचाया जा सकता है। नंबर तीन बात करते हैं, वातावरण के प्रभावों से बचाया जा सकता है। फाइबर ऑप्टिकल केबल्स के मुख्य कारक निम्नवत हैं। नंबर एक पर, इंडोर केबल्स में फायर सेफ्टी एक मुख्य कारक है, अर्थात आग लगने पर भी केबल क्षतिग्रस्त ना हो इसका कंसिडरेशन आवश्यक होता है। नंबर दो बात करते हैं, इंडोर केबल्स नमी तथा अल्ट्रावायलेट किरणों के प्रति अवरोधी होने चाहिए। नंबर तीन पर, एरियल केबल्स को सूर्य के प्रकाश तथा हवा के दबाव को झेलने के लिए सक्षम होना चाहिए। अब दोस्तों हम बात करते हैं फाइबर संरचना मतलब फाइबर स्ट्रक्चर के बारे में। इसमें कहा गया है फाइबर ऑप्टिक केबल्स विभिन्न प्रकार के संरचनाओं में उपलब्ध हैं या सिंप्लेक्स या डुप्लेक्स जिपकार्ड टाइप हो सकते हैं। जो फाइबर संरचना है सिंप्लेक्स या डुप्लेक्स टाइप के हो सकते हैं। अधिकांश केबल की संरचनाओं को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। 900 माइक्रोमीटर टाइट बफर्ड फाइबर या 250 माइक्रोमीटर कोटेड फाइबर, जिसको कि बेयर फाइबर भी कहा जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं टाइट बफर्ड फाइबर में सॉफ्ट प्लास्टिक कोटिंग होती है। जो टाइट फाइबर बफर होती है उसमें सॉफ्ट प्लास्टिक कोटिंग होती है तथा उसके ऊपर एक मोटी हार्ड प्लास्टिक परत होती है और सॉफ्ट प्लास्टिक कोटिंग के ऊपर एक मोटी हार्ड प्लास्टिक परत होती है, जिससे उसकी हैंडलिंग आसान हो जाती है और मजबूत हो जाती है। 900 माइक्रोमीटर टाइप बफर फाइबर की कोर सिंगल मोड फाइबर के लिए 900 माइक्रोमीटर, मल्टी मोड फाइबर के लिए 50 माइक्रोमीटर या बासठ पॉइंट पाँच माइक्रोमीटर होती है। इसकी क्लैडिंग 125 माइक्रोमीटर होती है।
सॉफ्ट प्लास्टिक कोटिंग 250 माइक्रोमीटर और हार्ड प्लास्टिक कोटिंग लगभग 900 माइक्रोमीटर डायमीटर की होती है। दोस्तों ये जो है 900 माइक्रोमीटर टाइट बफर्ड का डायग्राम दिया गया है। ये 900 माइक्रोमीटर, ये 900 माइक्रोमीटर, ये है 9 माइक्रोमीटर कोर, ये है 125 माइक्रोमीटर क्लेडिंग और ये जो है वो है 250 माइक्रोमीटर सॉफ्ट क्लोडिंग। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं टाइट बफर्ड फाइबर के बारे में। ये इसका डायग्राम दिया गया है। Outer jacket sheath, tight buffered fibres, ripcord. और दोस्तों ये जो डायग्राम है वो टाइट बफर्ड फाइबर का है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों ये जो डायग्राम है आ, fibre optic loose tube cable samples का डायग्राम दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस प्रकार हमारा optical fiber communication का लेसन फाइव कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel S B S V academy को ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम के टाइम आपको नोट्स वहीं प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।